Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही सादी सिंपल परवल की रसेदार सब्जी आपके लिए लेकर आई हूँ। गाइस, किस तरह के परवल हमें लेने चाहिए सब्जी बनाते वक्त और किस तरह के परवल नहीं लेने चाहिए, वो सारी चीज़ें मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताई है, तो आज मैं बताकर आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। अगर आपको वो सब भी देखना है तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी उस वीडियो का, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो गाइज़, बस मैंने आज परवल को पील नहीं किया है, नॉर्मल टुकड़ों में कट कर लिया है और उसके बाद मैंने लगभग 250 ग्राम परवल और दो आलू लिए। आलू आज की सब्जी में ज़रूर डालेंगे, अगर आप ज़्यादा नहीं खाते तो एक छोटी आलू डालिए, पर आलू ज़रूर डालिए। तो गाइस, सबसे पहले मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, एक से दो चम्मच कम से कम तेल में भी बना सकते हैं आप। थोड़ा सा जीरा डाला एक छोटा चम्मच, थोड़ी सी हींग डाली है और हल्दी डाली है। ये सब डालने के बाद मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसे मैंने मिक्सर में पीस लिया है, वो डालूंगी। आज हम फटाफट रेसिपी बना रहे हैं, इसलिए मैंने पीस के फटाफट ले लिया है। आप चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं प्याज को। तो बस प्याज डाल दिया और प्याज को हमेशा की तरह जैसा कि मैं जल्दी पकाने के लिए थोड़ा सा नमक डालती हूँ, आप पिंच ऑफ सॉल्ट डाल सकते हैं यहाँ पर, ताकि प्याज फटाफट कुक हो जाए। और गाइस, परवल खाने के फटाफट से थोड़े से फ़ायदे भी आपको बता देती हूँ। ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, हमारे पाचन तंत्र को अच्छा करता है और अगर किसी को जॉन्डिस हो गया तो उस टाइम में भी ये बहुत फ़ायदा करता है, पीलिया में भी फ़ायदा करता है। तो बस जैसे ही प्याज हो गया उसमें मैंने टमाटर डाल दिया। टमाटर भी मैंने एक मीडियम साइज़ का पिसा हुआ लिया है। अगर आपको gravy थोड़ी ज़्यादा करना है तो टमाटर की मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं, एक की जगह दो भी ले सकते हैं। तो बस टमाटर के साथ में ही सा, सारे मसाले डाल देंगे, क्योंकि आज हम फटाफट बना रहे हैं। तो फटाफट पकाने के लिए प्याज और सॉरी टमाटर और मसाले एक साथ पकाएंगे। तो टमाटर के साथ साथ मैंने दो छोटे चम्मच धनिया डाला और थोड़ा सा लाल मिर्च डाला। लाल मिर्च भी आप अपने टेस्ट के साथ के अनुसार ज़्यादा कम कर सकते हैं और एकदम थोड़ा सा, मतलब आधे चम्मच से भी थोड़ा कम मैंने गरम मसाला भी डाला। सारे मसाले मैंने अभी डाल दिए हैं और अभी मैं टमाटर के साथ मसाले भी भून लूँगी और तब तक हम इसे पकाएंगे जब तक थोड़ा थोड़ा तेल ना रिलीज़ होने लग जाए। गाइस, कूकर में बना रहे हैं तो आप जानते होंगे बहुत फास्ट हो जाती है सब्जी कूकर में अगर हम बनाते हैं तो। और गाइस एक बात और, परवल का छिलका थोड़ा मोटा होता है तो आज हम सीटी थोड़ी ज़्यादा लेंगे। आप चाहें तो दो सीटी लें, कम से कम दो तो लेना ही है, चाहे तो आप तीन सीटी भी ले सकते हैं। पर मेरी सब्ज़ी दो सीटी में पक गई थी, तो आप दो सीटी तो ज़रूर लगाएं ताकि थोड़े गल जाएं। परवल का गलना बहुत ज़रूरी है, वरना वो टेस्ट में अच्छे नहीं लगते हैं। तो बस इस तरह से मैं टमाटर और मसाले मैंने पका लिए। उसके बाद मैंने सारी सब्जियां ऐड कर दी। सब्जी ऐड करने के बाद मैं दो से तीन मिनट इस तरह से ड्राई इसे भूनूंगी। उसके बाद मैं इसमें पानी ऐड करूंगी। गाइस, पानी भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा gravy चाहिए तो थोड़ी पा, थोड़ा पानी ज़्यादा डालें, अगर कम चाहिए तो थोड़ा पानी कम डालें। एकदम सादी सब्जी है, कम से कम तेल, कम से कम मसाले यूज़ किए हैं।
तो आप बिना किसी टेंशन के बना सकते हैं। तो बस अभी मैंने नमक ऐड किया है। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी लगभग मैंने आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा ऐड किया है। तो बस इस तरह से हमने पानी ऐड कर दिया। पानी ऐड करने के बाद हमें इसे वापस से मिक्स कर लेंगे। गाइस मिक्स इसलिए करेंगे क्योंकि जो मसाले हमारे कुकर में चिपके हुए वो सारे पानी के साथ में निकल जाएंगे और वो जलेंगे नहीं, क्योंकि जलने के बाद सब्जी का टेस्ट थोड़ा ख़राब हो जाता है। तो बस इस तरह से हमने सब्जी तैयार कर ली है। अब हम फटाफट से कुकर बंद करेंगे और दो सीटी ले लेंगे। दो सीटी के बाद हम खोलते हैं। प्रेशर पूरा निकल जाए तभी खोलें, वरना सब्जी आपकी थोड़ी कड़क हो सकती है या कच्ची रह सकती है। ये देखिए मेरी मैंने बोला था ना आपको आगे बताती हूँ कि आलू किस लिए डालना है। तो देखिए gravy को इस तरह से हम थोड़ी गाढ़ी करेंगे तभी परवल की सब्जी अच्छी लगती है, वरना परवल की सब्जी रसेदार में अच्छी नहीं लगती। सूखी जो मैंने पहले बताई तो वो तो सभी को अच्छी लगती है, बट रसेदार सब्जी कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगती है। तो उस वक्त आलू को इस तरह से आप थोड़े फोड़ दें, और अगर आपको आलू नहीं पसंद है तो पूरे आलू इस तरह से फोड़ दें और gravy आपकी बहुत ही अच्छी हो जाएगी। और लास्ट में हमेशा की तरह गार्निश कर दें फ्रेश हरी ध, हरे धनिया से। तो मैंने थोड़ा सा हरा धनिया काट दिया। और अगर आपको रसा ज़्यादा लग रहा है तो आप इस इस समय गैस के फुल फ्लेम में थोड़ा पका लीजिए और थोड़ा रसा कम कर लीजिए। तो बस हमारी सब्जी हो गई तैयार, फटाफट कुकर वाली, एकदम फास्ट। तो बस इस तरह से कुकर वाली परवल की रसेदार सब्जी बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिए। और अगर recipe अच्छी लगी तो लाइक करें, मेरे चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.